रूस और यूक्रियन के बीच चल रहे संगर्ष में एक नई और चौकाने वाले अस्थिति उत्पन हो गई है हाल ही में यूक्रियन रूस पर एक आक्रमक हमला किया है जिसने ना केवल पुतिन के लिए चिंता बढ़ा दी है बलकि पश्यमी देशों को भी आश्च्वरे चकित कर दिया है इस हमले के बाद रूस ने अपने सुरक्षा विवस्था को मजबूती प्रदान करने के लिए और कूसकर शित्र को सुरक्षित करने के लिए महतपूर कदम उठाए है यूकरेन से हमले के संकट में आया रूस का किला अमेरे की सूत्रों के मताबिक यूकरेनी बलो ने कुरूसकर पर जोरदार हमला किया जिससे रूस को अपने हजारों सैनिकों को यूकरेन के मोर्चे से वापस बुलाने पर मजबूर होना पड़ा ये सैनिक अप रूस के मुख्य पूरवी मोर्चे पर तैनाद किये गए हैं क्रूसकर पर यूक्रेनी हमले ने रूस के सुरक्षा विवस्था को गहरा जटका दिया है इस हमले के बाद रूस ने शित्र में कम से कम 1000 सैनिकों की टुकडियां तैनाद की हैं हाल ही के हमले के बाद यूक्रेनी ने क्रूसकर में लग भग 386 वर्ग में शित्र पर आजस्थाई कमजा जमा लिया है यूक्रेनी सैनिकों ने रूस की प्रमुक सैनियस थलो जैसे खारकीव, प्रोक्रेवस और तोरेस्कव की रूस की सेनाओ को बेदखल कर दिया है इस स्थिती ने रूस की सुरक्षा चिंताओं को और भी बड़ा दिया है। रूस ने हजारों सैनिकों को कुरूसक में तैनाद किया। वाइट हाउस के राश्टे सुरक्षा प्रवक्ता जॉन क्री भी ने कहा कि हमने कुछ रूसी यूनिट्स को यूकरेन के आसपास से उक्रेन के मोर्चे पर बड़ा प्रभाव पढ़ने की संभावना नहीं है क्योंकि रूस के पास वहां लाखो सैनिक है। इस बीश यूकरेनी लॉजिस्टिक हब प्रोक्रोप्स पर भी विश्यस दबावा गया है। इस्थाने सेने प्रशासन निवासियों से जगा खाली क करने की अपील की है जिससे इस्तिदी और भी तनावपूर हो गई है।